नमस्कार दोस्तों, एक नया वीडियो स्वामी सहजानंद एवं कृषक आंदोलन परीक्षाओं में दो क्वेश्चन निश्चित रूप से आते हैं। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह सड़सठवीं BPSC के लिए पीटी और मेंस, और जिन लोगों ने छियासठवीं BPSC का मेंस दे देना है उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अगर चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला इसके पृष्ठभूमि, किसान आंदोलन से संबंधित जो भी क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन रहेंगे कि स्वामी सहजानंद के कृषक आंदोलन में क्या योगदान था या कृषक आंदोलन की पृष्ठभूमि का विवेचना करें। तो इस तरह के क्वेश्चन जो हमेशा पीटी और मेंस में आते रहते हैं उनको हम बहुत बारीकी से देखेंगे और जहाँ तक हो सके आपको एक ट्रिक के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं। और कृषक आंदोलन की पृष्ठभूमि की अगर चर्चा करें तो Bihar का कृषक आंदोलन ब्रिटिश शासन एवं उसके संरक्षण में पल रहे जमींदारों, देसी रजवाड़ों के आर्थिक शोषण चक्र के विरुद्ध केंद्रित एक आंदोलन था। अब कृषि संबंधित जो भी समस्या थी, लगान, कर, यह सब जो ब्रिटिश शासन थे उनके अधीन जो भी जिम्मे जिम्मेदार जो जमींदार हैं, देसी रजवाड़े हैं, वे सब किसानों का शोषण कर रहे थे, अधिक कर वसूलना। तो इन सब शोषण के विरुद्ध एक किसानों का एक आंदोलन उभर कर सामने आया, जो किसान आंदोलन के नाम से जाना जाता है। जमींदारी व्यवस्था में जमींदारों की भूस्वामी बना दिया गया। जमींदार ही इस भूमि का स्वामी होंगे तथा ब्रिटिश शासन तथा जमींदारों की नीतियाँ कृषि वृद्धि होने के कारण आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार होकर सामने आई। तो इस तरह से हम लोग पृष्ठभूमि को देखें। उसके बाद हम कारण, अन्य कारण के बारे में चर्चा करेंगे। अगर कारण की चर्चा करें तो कारण में जो पहला आता है वह है लगान की दर अधिक होना। चूँकि किसान पर अधिक बोझ दिया जाता था कि वह लगान कर अधिक दे। वसूली के तरीके कठोर अमानवीय था। दूसरा था कि कृषि सुधार के प्रति ब्रिटिश शासन एवं जमींदारों की उदासीनता थी।
वे उनके मन मुताबिक नहीं काम करते थे। आपातकाल के भी समय किसानों पर राहत नहीं देते थे, छूट नहीं देते थे। तो ये आपातकाल के समय भी किसानों हेतु राहत एवं छूट की व्यवस्था का अभाव के कारण तथा महाजनों ऋण जाल में भ्रष्ट पुलिस प्रशासन द्वारा किसानों का शोषण के विरुद्ध यह कृषक आंदोलन उभर कर सामने आया। कुछ अन्य कारण भी हैं, कृषि की अलाभकर होना, कृषि का वाणिज्यीकरण, आर्थिक मंदी और वामपंथ का आभार। तो वाम वामपंथ का उभार जो है, आर्थिक मंदी भी है और कृषि का वाणिज्यीकरण जो है और कृषि का अलाभकर होना, इन सभी परिस्थितियों ने एक किसान आंदोलन के प्रति एक समस्या उत्पन्न कर दी। तो यह किसान आंदोलन का मुख्य कारण बना। चलिए आगे देखते हैं। स्वामी सहजानंद एवं कृषक आंदोलन संबंधित इसमें एक एक क्वेश्चन भी आपको सामने सटीक दिखेंगे जो ऑब्जेक्टिव के तौर पर पीटी में पूछे जाते हैं। बिहार में कृषक आंदोलन की शुरुआत 1917 के चंपारण कृषक आंदोलन से हुई, जहां महात्मा गांधी के प्रथम सत्याग्रह द्वारा किसानों को नीले गोरे बागान मालिकों की अवैध वसूली एवं तीनकठिया प्रणाली से मुक्ति मिली। दूसरे चरण में अगर देखें तो चंपारण की सफलता ने बिहार के अन्य जिलों या क्षेत्रों के किसानों को भी शोषण के विरुद्ध लड़ने की एक प्रेरणा दी। जैसे ही चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ और उसकी एक बड़ी सब सफलता सामने उभर के सामने आई तो पता चला कि अन्य जितने भी किसान आंदोलन अलग अलग क्षेत्रों पर सामने आ रहे हैं, उनका भी निदान हो सकता है। तो एक चंपारण सत्याग्रह एक प्रेरणा के तौर पर सामने आई। अब देखते हैं 1919 के मध्य में स्वामी सहजानंद के नेतृत्व में दरभंगा राजा के विरुद्ध आंदोलन संगठित हुए। दरभंगा राज द्वारा कुछ मांग के विरुद्ध मान लिए जाने के कारण कालांतर में भी यह आंदोलन शिथिल पड़ गया। आगे देखते हैं कि स्वामी सहजानंद एवं कृषक आंदोलन में जो जो मुख्य बिंदु हैं वो इन सभी प्रश्नों में जो किसान संबंधित जो भी प्रश्न आते हैं उसमें निहित है। अगर पहले की बात करें तो मुंगेर में 1922-23 ईस्वी में किसान सभा का गठन शाह मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह द्वारा किया गया, परंतु किसान आंदोलन का निर्णायक मोड़ स्वामी सहजानंद के नेतृत्व से प्राप्त हुआ। जब उन्होंने मार्च 1928 को किसान सभा की औपचारिक ढंग से स्थापना की और उन्नीस सौ उनतीस में इस सभा को गतिविधि काफ़ी बड़े पैमाने पर प्रारंभ हुई। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन उभर के सामने आए कि उन्नीस सौ बाईस तेईस ईस्वी में किसान सभा का गठन कौन किए, तो शाह मोहम्मद जुबैर किए, और श्री कृष्ण सिंह के द्वारा कहाँ किया गया, तो मुंगेर में किया गया। दूसरा है कि 1928 में किसान सभा की स्थापना सहजानंद द्वारा कहाँ की गई, तो पटना में की गई। ये भी क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं और इससे एक बड़े पैमाने पर गतिविधियाँ बढ़ी और इस आंदोलन की बढ़ती लोकप्रियता से और एक जमींदारी का वर्ग चिंतित हुआ, तो दूसरी ओर इसका दमन करने के लिए सरकार पर दबाव डालने की कोशिश भी, भी प्रारंभ हो गई। तो एक तरफ प्रक्रिया भी तेज हुई और इसको दबाने का, दमन करने का भी प्रक्रिया सुचारू रूप से चलने लगी। इस उद्देश्य से एक राजनीतिक दल जो यूनाइटेड पॉलिटिकल पार्टी के नाम से संगठित हुआ, जिससे किसान सभा की लोकप्रियता में निर्णायक वृद्धि हुई और उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में इसकी सदस्य सदस्यता लगभग दो लाख पचास हज़ार तक पहुँच गई। इसी कड़ी में अगर आगे बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि स्वामी सहजानंद द्वारा कुछ समय के लिए हमारे भारतीय कांग्रेस और किसान सभा के बीच तालमेल भी बना रहा। इन्हीं के सहयोग से उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी के चुनाव में, चुनाव के पूर्व दोनों में समझौता हुआ और कांग्रेस ने अपने कुछ चुनावी घोषणा पत्र में किसानों की समस्या पर चर्चा की। अगर चुनाव के बाद बिहार में कांग्रेसी मंत्रिमंडल की स्थापना हुई तो किसानों की समस्या का समाधान करने की एक मंत्रिमंडल में कोई अभिरुचि नहीं थी ली, जिसके कारण अभिरुचि नहीं लेने के कारण कांग्रेस मंत्रिमंडल और किसान सभा में मतभेद प्रारंभ हो गया। और इस तनाव के कारण चंपारण, सारण और मुंगेर की जिला कांग्रेस समिति ने पहले सदस्यों सदस्यों को किसान सभा के जुलूस में भाग लेने से रोक दिया। और किसान सभा के संगठन में बिहार में फैलने वाले फैलाने वाले जो नेता थे, जिनका अहम रोल था, वह है यहाँ पे नित्यानंद शर्मा होगा, राहुल सांकृत्यायन होंगे जो महाविद्वान कहलाते थे, महापंडित। अच्छा, तीन नंबर पर है पंचानंद शर्मा और यजुनंदन शर्मा। तो इन सभी का किसान आंदोलन और किसान सभा को बिहार में फैलाने में अग्रणी नेताओं के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे चार जो किसान नेता थे वे उभर कर सामने आए, जिन्होंने बहुत ही सुचारू ढंग से इस किसान सभा को संगठित किया और आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। किसान सभा की अंग मांग, अन्य मांग जो थी वह जमींदारी उन्मूलन को, जमींदारी प्रथा को खत्म करना, गैर कानूनी वसूली को भी रोक करना था, काश्तकारी को बढ़ावा, बेदखली का अंत, काश्तकारी की बढ़ावा या बेदखली का अंत करना इनका मुख्य मांग था। बढ़ाकस्त जमीन की भी वापसी करने की ये चार मांग थी। अच्छा, बकास्त जमीन का मदद किसान सभा और कांग्रेस मंत्रिमंडल के बीच विवाद का मुद्दा बना। फलस्वरूप बडहिया ताल के इलाके में के किसान द्वारा खड़ियानंद शर्मा के नेतृत्व में जमींदारी उन्मूलन की मांग को लेकर एक विरोध आंदोलन प्रारंभ किया गया। गया में अभिनंदन शर्मा तथा अलवारी में राहुल सांकृत्यायन ने किसान सभा के नेतृत्व प्रदान किया। कांग्रेस के उदासीनता के कारण किसानों का झुकाव साम्यवाद दल के प्रति हुआ। स्वयं स्वामी सहजानंद ने भी यह साम्यवाद में रुचि दिखाई। बकास्त जमीन के सवाल पर आंदोलन उन्नीस सौ अड़तीस उनचालीस तक अपने शीर्ष पर पहुंच चुका था, लेकिन अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में सरकार द्वारा घोषित अनेक सुविधाओं, नए कानून और लगभग 600 कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी से यह आंदोलन थम सी गई था। कुछ इलाकों में 1945 में किसानों ने फिर आवाज़ उठाई और इसका आंदोलन तब तक जारी रहा जब तक जमींदारी प्रथा खत्म नहीं हो गई। आगे कड़ी में अगर इसका मूल्यांकन किया जाए, मूल्यांकन के दृष्टि से देखा जाए तो मूल्यांकन में अगर देखें तो यद्यपि यह आंदोलन आज़ादी पूर्व तक अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल नहीं हो सका, क्योंकि ना तो जमींदारी उन्मूलन हो सका और न ही ग्रामीण ऋणग्रस्तता का अस्थायी समाधान हो पाया, लेकिन इससे कृषकों में अपने अधिकार के प्रति जागरूकता और वर्ग चेतना का संचार किया। साथ ही आज़ादी बाद होने वाले जमींदारी उन्मूलन, कृषि सुधार, भूमि सुधारों के महत्वपूर्ण पृष्ठभूमि तैयार करने के लिए अहम भूमिका निभाई।
इस पर अगर क्वेश्चन आया कि आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए किसान आंदोलन पर, स्वामी सहजानंद आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए, उस संदर्भ में आप ये भी लिख सकते हैं कि वह विशिष्ट वह ब्रिटिश सरकार के साथ साथ जमींदारों और जमींदारी प्रथा का भी विरोध कर रहे थे। लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन के समय जमींदारों को अपना दुश्मन बनाना समय की मांग नहीं थी। यही कारण था कि कृषक हित में जमींदारों के विरुद्ध किसी बड़े कदम को उठाने में कांग्रेस परहेज करती रही। फलतः कांग्रेस और किसान सभा में मतभेद होते रहे। यही सही है कि सहजानंद ब्रिटिश राज के साथ साथ जमींदारों के विरोधी आंदोलन चला रहे थे, जो राष्ट्रीय आंदोलन की रणनीति से मेल नहीं खाती थी। लेकिन उनका मूलभूत उद्देश्य था उद्देश्य था शोषित पीड़ित किसानों की मुक्ति दिलाना। अंततः उसके आंदोलन का भुलाया नहीं जा सकता। किसान आंदोलन में उनकी अहम भूमिका रही और इस अर्थ में महत्वपूर्ण है कि उन्होंने कृषकों के आंदोलन में संगठित एवं अखिल भारतीय स्वरूप प्रदान किया और किसानों के समस्याओं के संबंधित मामलों को राष्ट्रीय स्तर तक उठाया। तो इस तरह से हम लोग किसान आंदोलन संबंधित जितने भी छोटे छोटे इसमें क्वेश्चन बहुत उभर के सामने आएँगे, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को दो तीन बार देख लीजिएगा, आपको स्पष्ट हो जाएगा कि यहाँ पे छोटे छोटे क्वेश्चन भी सम्मिलित कैसे हुए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।